शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें प пр 9-7-1-2-1-3 । झाल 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 सुर्य कोदिता प्रभाव निर्विग्नाम पुरु नेम सर्भार येचु सर्भार वाराम स्रिमागन प्रभरी झाल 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 पोचे कैसे अरेक्रेओ वारो नको लो योगे हुआ का देक्रेओ, वारो जा है यो दे वारो छ्कान देव कर दो दो वो अच्छा बता रिजल्ट कर क्या होगा एक लड़का और एक लड़की शादी के चार दिन हुए है और तुम कैसे बाते कर रहे हो इतनी जल्दी भी क्या है मैं तो एक्जाम के बारे में पूछ रही थी मैं बताता हूँ अरे यह देखो यह देखो जोती मेरे यार ने सारी युनिवर्सिटी में टॉप किया है और तुम भी कुछ कम नहीं तुम्हे भी बसक्रास मिला है हाहा रही हाहा और चुछ कम कर च करें अर्फित तुम्हे एक्भी जोल ऊंता हर रही है हुआ है हुआ ह्ता है हाँ आज ही जा कर उन से मिलना और यह खुछ कबरी मुझे बैंक में आकर सुनाना है आठक्स यार थाटक्यू ऑके बाए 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 वेरी गुड दिल से जो बात निकलती है असर रखती है पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है दिपक तुमने अपने दिल से ये सब डिजैन बनाए हैं मगर मुझे खुशी इस बात की है कि हर एक डिजैन अपने ये एक अंदाज लिये हुए तुम सपने अच्छे देखते हो पर उन्हें साकार करने के लिए पैसों की जरूरत होती है और पैसे मैं खर्च करूँगा मैं सर मैंने तो सोचा था आपके साथ रहकर कुछ तजर्बा हासिल कर लूँगा आपने तो मेरे सपनों को साकार करने का फैसला कर दिया दीपक इनसान अगर फैसला ही सही कर ले तो उसे अपनी मंजिल तक पहुचने में कभी कोई तकलीफ नहीं होती है और तुम से मिलने के बाद मैंने ये फैसला कर लिया है कि इस चैर के हर इलाके में खना बिल्डर्स की बिल्डिंग होंगी और उन तमाम बिल्डिंग के अरे यार वो खना से मुलाकात हुए? मुलाकात तो ही यार मगर मुझे बड़ा ही ज़ीवार्मधी लगे है अजीव क्यों क्या हुआ? अर। पहले ही मुलाकात में अपनी साः जमीनों की लस्ट मेरे सांबर रखिती और कहने लगे जहां जो चाहे बना हो कहा कि जब भी पै जी वो अभी आ रहे है तेरे पैसे है थैंक्स यार चलता है अरे रुक यार अभी चाय बोलकर रहा हूं चाय भी कर जाना है और दिनुजी मैं आपकी कैसे वा कर सकता हूं कसम सपनों की मैं तो अपनी चेक बुक लेने आया था आपको सुंकर खुशी होगी कि मैंने एस्टेट एज़ंसी आफ़िस फistes और यहीन परचाय यए मेरा काडओ प्रीस जिबट मेराशन ही मेरी न लगी पिल्ऑ नजी मैं आप जानखी बहा उकित गूग रह दो आप मुझे यादश ताजमहल, दिन्ली कर लाग किला और हैतरबाद का चार मिलार भी आफखरी सकते हैं अभी हाली मैंने बकिंगम पैलिस का डील करवाय था यह हमारे है ना इस वदास को मल, ही अइपटेस के तिक है वहो क्या बाद में याद कीजेगा चाहे है बारिंग मादन बाबू हलो सर्फ मादन बाबू जो बैट जाते हैं उन्हें मंजिल तक पहुचने में बहुत देर लगती है यह 2.00.000 रुपए हैं मेरे अकाट में जमा कर बादन जिका में जल्दी में हूँ चलता है ओके सर्फ लावादन छलो का सकता है क्या मिल गई मिल गई मिल गई मिल गई मिल गई नौकरी तुम्हें पाने के बाद कि Light कि सबाद तुम्हें पाने के बाद कि अगर कर दो को बाग में तो चल में आई तेरी फिखे बाग में तो चल में आई तेरी फिखे बेटी के बाग करेंगे फिखे नीचे हाँ बाग में तो चल बाग में नहीं है जाना बाग में नहीं है जाना वहाँ होगा सारा समाना कैसे सुनाँगा मैं तुझको दिल का फ्रेम तराना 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 परब तो पिचल मैं आई तेरी फिखे हाँ परब तो पिचल हाँ परब तो पिचल मैं आई तेरी फिखे देखे के प्यार तरे तरे तेरी फिखे हाँ को मीचे हाँ परब तो पिचल रास्ते हैं वो अंचाने रास्ते हैं वो अंचाने हम तो हैं प्यार के दिवाने कोई लोटे रा न लोटे ये चाहत के खजाने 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 तो पिचल मैं आई तेरी फिखे हाँ दूर के दूचल पिचल मैं आई तेरी पिचे भूने चहां डजी पूली हम किसे से वहाँ दूर के दूचल हम तो बसाएंगे यारा प्यार ही प्यार करेंगे भूल के ये जग सारा हा सारा हो सारा ही सारा हाँ मैं आई देरी पिचे हाँ और पिचल हाँ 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 क्या हुआ कुछ नहीं चलो तुम्हारी पेंटिंग देखते हैं कितना खुबसूरत खर है मेरी खुआश है कि ऐसा ही खुबसूरत खर तुम्हें खरीद कर दो इस खर में तुम्हें कितनी तकलीफ होती होगी न मुझे क्या तकलीफ है अपना हर जखन जमत से छपाती हो अदिपक, मैंने कुछ नहीं देगा, मैंने कुछ नहीं देगा ठीक है, टिपक, हरे ढ़र में एक दरवाजा होता है और उस दरवाजे में अंदर से एक कड़ी होती है और वो कड़ी इसलिए होती है कि ऐसे नाजुक मौके पर लगा दी है चेनाब भई तो मैं भी कह रहा हूँ कि घर में एक दर्वाजा होता है उस दर्वाजे के बाहर भी एक कड़ी होती है और उस कड़ी को अंदर आने से पहले बचा दिया जाए समझ गया है समझ गया है आए नदा से खयाल रखोंगा है तू चल मेरे साथ अबी कहां कहां अठी तू तो जानता है मैंने की पहली रात में काहां गुजारता हूं कसीनो में राइट अब मैं क्या रूँगा यार तू मेरे लिए लगी बनेगा यू पहलाज की राइट भूलत की तू तू मेरे साथ चली, मेरे जीत पक्की चुझे जड़ाई खर आंजसे लकार कि ज़ेंगें, आपको हम अचले और आंजसे पार आंजसे हैं इंजसे हैं पार राताँ कि अधिशया नड़ás आंजसे हैं इंजसे और आजसे कम सक्षेट करा दोगा है जब हुआ हैं यह लिध किसा सब्सक्राइब गारी नची है भुष भुष है यह लिध रड़ीह बिल्हाबर्स भुष हम वे प्रेम मैं लिग प्रम्ड गलुख अध्र्स भुष हम लिदे जुच करता थाध्र यह दो दो में लिध बड़ को कि शोसे से बड़ीज़ और इनकी हाई के ब्लाइन और पैसे पैसे प्रूप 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 शूब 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 मदन बाबू ये बाजी तो आप आर गए अरे नहीं साहब आज तो मैं सिर्फ जीतूंगा क्योंकि आज मैं अपने साथ एक लगी मैन लाया हूँ दीपक के पत्ता कुल खोल दो दीपक बाबू खोल दो शायद इसकी अंदेरी किसमत में दीपक चल दे अबे खोलना वाव देखा अरे आशा तुमने इस घोचु को अपना भाई बना कर मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान कर दिया है वो कैसे वो ऐसे क्या हाजारों के बीच मैं इसे गाली देकर तो बुला सकता हूँ अबे साले इदर आ मैं अंदर आसकता हूँ कैसे है मदन बाबू अरे शक्ति बाबू आप आप बैठे ना नमसे बाबू मदन बाबू मैं दस पंदा दिन के लिए लंडन जा रहा हूँ यह 25 लाग रुपय है जो मैं फिक्स रिपॉजिट करवाना चाहता था आप तीन दिन के लिए आपका बैंक बंत है जैसे बैंक खुलता है आप इनने जमा करवा दिएगा शक्ति बाबू यह इतनी बड़ी रकम आप मेरे पास मदन बाबू मैं बिजनसमेन हूँ आदमी को देखकर यह अंदाजा लगा लेता हूँ कि किस पर कितना भरोसर करना चाहिए आप यह 25 लाग रुपए पांच साल के लिए एफटी करवा दिए वो तो हो जाएंगे मगर कहीं आपको बीच में जरूरत पड़ गई तो ऐसा है तो फिर आप अपने नाम से जमा करवा दिए मेरे नाम पर हाँ देखे पांच साल के बाद तो हमें उतना ही रुपया मिलने वाला है जितना बैंक हमें देगी जी तो फिर आपके नाम पर हो या मेरे नाम पर हो क्या फरक पड़ता है ठीक है ना जी तो मैं चलता है अरे लेकिन शक्ति बाबू क्या लेंगे आप चाहे थंडा कुछ अरे कोई तकल्लुप ने बादन बाबू तो मैं चलता है अरे मदन बाबू अगर आप चाहे ना तो यह रुपया किसी बिजनस में लगा सकते मैं? यह कोई बात नहीं जितना बैंक मुझे देगी उतना आप मुझे देदे ना लेकिन शक्ति बाबू यह कम आन मदन बाबू आप चलता है ऐख चलता है यार मदन इस पैसे से तू ना कोई बिजनस शुरू कर दे अब ना बाबा ना देख भाया उस बिजनस में कहीं अगर घाटा हो गया ना तो यह आदमी तो मुझे ठिशिंग गोली से बढ़ा देगा नहीं मैं जबर्दसी की मुसीबत नहीं मोल लेना चाहँ तेरी किस्त में लगता है जिंदगी भर नौकरी करना ही लिख है हाँ लिख लो दीदी में चलता हो चलो अच्छा हो अच्छा लागे है अब कुछ पती की सेवा हो जाए क्यों जोती आती हूँ जोती हाई जोती हाई कर दो कर दो कि अपना दो को अपना है क्या बात है भाई साहब आप इस भंगले को बड़े गौर से देख रहे हैं क्या खरीद्य का इरादा है अगर है तो खरीद लीजिए और अगर नई भी है तो इरादा बना लेजिए क्योंकि आज कर इस बंगले का वाले बहुत परिशान रहता है साट सुतर लाग की प्रॉपर्टी को बीज बाइस लाग पर बेसे को तयार है और इसी के सौधी के लिए मुझे यहां बुलवाया है अरे भाई साफ सोची मात लही डालिये पहरी बार हिस्ट्री में ऐसा हो रहा है कि हीरा पत्थर के भाव भी रहा है वो बात तो ठीक है मगर इतने पैसे आएंगे कहां से अरे भाई मैं नहीं जानता अगर आपको खरीनता है तो दो दिमें ले लीजिए ने तो मैं किसी और को दिलवा दूंगा बस सारे एक लाग पड़े है डे नाइट देर रनिंग आफ्टर मी अब वैसे ही मैं आपको दिलवा राता है आप हमारे बैंक के मदन बाबी के दोस्त हैं अन्यवे जीप अट बंसे गए मेट इन दुबाई थरी क्योंगले तो होल नाइट नहीं दीपक नहीं हरे किसी और की अमानत में तुझे कैसे सॉम सकता हूँ अरे पगले शक्ती सिंग ने खुदी तो तुझे का है कि तुचाहे तो उसका पैसा बिजनस पे लगा दे वो तो का था मागर इसका मुतलब यह थोड़ी ना है कि मैं उसका पैसा कहीं भी लगा दूँ कैसी बच्चों जैसी बाते कर रहे हैं आप दीपक यह पैसा कोई खलतका में लगाने के लिए थोड़े ही मांग रहा है एक अच्छी जगा अगर सस्ते में मिल रही है तो इसमें हर्जी क्या है और जमीन के भाव दिन बढ़ते ही जा रहे हैं अरे भगवान ना करे अगर हम पांस साल में इतना पैसा नहीं कमा सके तो उसी बंगलों को बैचकर हम शक्ति सिंग का पैसा चुका देंगे अरे सोच क्या रहे हैं फॉरण बंगला खरीद लीजिए ना बाबा ना मुझे नहीं खरीदना कोई बंगला बंगला है यह सारे पैसे में तुम्हारे भाई को दे देता हूँ अब उससे वह बले बंगला खरीदे यह आग लगा डाले मुझे उससे कोई लेना देता नहीं लेकिन एक बात गौर से सुन लेना दी पक यह शक्ति पर मिल जाने चाहिए हाँ अरे मिल जाएंगे मिल जाएंगे आप जिनता मत कीजिए अरे मुझे तो इस बात की खुशी है कि अब मेरे भाई को मिल जाएगा उसकी खौबों का बंगला हे हे लाला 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 हा ला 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 है यह ला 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 दिल में मुहाबत की बेखुदी, कितनी हसी है ये जिन्दगी दिल में मुहाबत की बेखुदी, कितनी हसी है ये जिन्दगी दिल में चुपी मैं तुछ में सबूँ, जैसे के बंदी में रोगनी दिल में मुहाबत की बेखुदी, कितनी हसी है ये जिन्दगी हाँ ये जिन्दगी मौसम ये तिलकश अताओं का है मौसम ये तिलकश अताओं का है मन्जर ये तेरी वफाओं का है अंदर सफेला लगी पीरा प्यार पूछो ना इसमें है कितना परार तू मेरी सांसों की है शायरी कितनी हसी है ये जिन्दगी तिल में मुहाबत की बेखुदी कितनी हसी है ये जिन्दगी आ ये जिन्दगी कितनी है ये जिन्दगी तू मेरी चाहत का एहसास है तू मेरी चाहत का एहसास है मेरी नजर की हसनी प्यास है है त्यार मेरा यो दिन में पिया मंदिर में जैसे जले है दिया मैं इश्क हूँ और तू आश्ते मैं इश्क हूँ और तू आश्ते कितनी हसी है ये जिन्दगी हो ऐसे चुपी मैं तुछ में सदू जैसे कि मन्जी में रौदे जी तिल में मुहाबत की बेखुदी कितनी हसी है ये जिन्दगी तिल में मुहाबत की बेखुदी कितनी हसी है ये जिन्दगी मुहाबत कितने राव कितनी है कितनी बेख सुछ यही कही बटा धारू फीरा होगा, आज आएगा तू फिकर मत कर, आने की बड़ी फिकर पड़ी रहती तुझे इसक्यूज मी, अरे, हमकी शाराब के दुल्की में किसी और के बंगले में तो नहीं गुज गये बाई, जी बंगला तो आप ही का था, मगर मगर आप मैने खरीद लिये, आप कहते हैं, बंगला मेरा है, और फिर किस से खरीद लिये आपने, जी आपके बेटे से, जो कभी उस आदमी को आपका बेटा के कर मिलवाए था, आप कहें उस एजेंट दीन दयाल, उस दीनों की बात तो नहीं कर रहे हैं, जो कोई भी खाली बंगला देखकर, वाच्मन को पटा लेता है, और फिर बंगले को बेच देता है, ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, इस पड़ा और उनका सुर्गवास हो गया, उनकी आत्मा की शांती के लिए ये बंगले को इसलिए सस्ता बेचना चाहते हैं, ताकि उनका कर्दा अदा हो सके है, आप अगवार नहीं पड़ते हैं, आपका वो दीनू, ऐसे कई बंगले बेचने के अपराद में फरार है, पुल देखो दिपक, जो कुछ होना था हो चुका, अब तुम उसी के बारे में सोचते रहोगे, तो जिन्दगी में कुछ नहीं कर पाओगे, मदन यार, तू तो ऐसे कह रहें, जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो, अरे पगले पूरे 22 लाग का सवाल है, 22 लाग का, जो मैं जिन्दगी पैसा लोटाने के लिए 5 साल है, पूरे 5 साल, शक्ति सिंग को ये पैसा कल थोड़ी ना लोटाना है, देखी को, तू सिर्फ अपने काम में ध्यान दे, भगवान ने चाहां तू सब कुछ ठीक हो जाएगा यार, तोंट वारी, और आप, जरा अपने भाई की भेजे के अगर आज आप मुझे बैठने को नहीं भी कहते ना तब भी मैं बैठ जाता है, अगर हम बैंक में कुछ रुपिया फिक्स डिपॉल्ट करवाएं, तो उसका 75 परसिन हम जब भी चाहें, तो बैंक हमें दे सकती है ना, आपकोर्स, थैंक गॉड, इजद बच गई, क्यों सर क्या बात है, मुदर माबू, हमारे याँ करोड़ों का सौधा जबान पर आज मैंने 20 लाग रुपिय के एक बील कर ली है, और इत्तफाक से कहीं से भी कोई भी पैसाने की उमीद नहीं है, और आज मैं दिल्ली जा रहा हूं, ने तो मैं कहीं ने कहीं से इंसाम कर लेता, आप निकल वा लिजीगा, मैं आख ले जाओंगा, ओके, भाई टीपक अब क्या होगा, भाई तो मैं सोच रहा हूं, अगर मंडे तक शक्ती सिंग को पैसे नहीं मिले तो वो ना जाने क्या कर बेठे, बिचारे मंदन तो हमारी वज़े से मुसीबत में फस गया यह सब मेरी वज़े से हुआ है, तुमने मुझे अच्छा घर देने के चकर में यह मुसीबत मोल ले ली है अब मैं ही तुम लोगों को इस मुसीबत से बाहर निकालूगी तुम? तो कैसे? मैं डारी से 25 लाक रुपए मांग लूगी नहीं जोती, अगर तुमने ऐसा किया तो मैं अपनी नजरों से गिर जाऊँगा तीपक जरह यह तो सूचो कि पैसों का इंतिजाम करना भी तो ज़रूरी है वो तो है जोती एक काम करते हैं तुम जल्दी से त्यार हो जाओ, किसमत आजमाते हैं हो सकता है भगवान उमें कामयाब कर दे उठो जोती उठो जल्दी चलो अँए जोती नहीं को तो जोती एक करते हैं तो जाओ, किसमते हैं किसमते हैं आगे जाओ जाओ इस शेहर की हर एक रानी प्रकाश किन पहलू मेरे नाचते हैं और यह तीसरा पत्ता भी में डानी है पिर भी यह बैद मैं तुम्हें हर आछिया इस ब्रकाश की ज़या है अट अप्सोस तो इसी बात का है कि बाजी में अपने बराबर वाले के साथ नहीं लगाई तुम्हें तो हार के डर से ही फसीना लिया और मुझे तुम जैसे चिछोरे आदमी का पैसा नहीं चाहिए ये काउंटर उठालो मैं कोई बिखारी नहीं हूँ जो बगर पते देखे काउंटर उठालो काउंटर कैश करा के आपस में बढ़ जानता मगर इसमें इसके भी पैसे अगर मैंने इस्तमाद किया तो अफसोस हो हॉँ आपकि ठाय सब्सकाः नहँ सब्सकति नहीं हँँ झाली आपकी पैसरे दिश। किस मां भुझे तो कि क angefęd से ये लगे लासा पनेखी其實 कि सो थढ एंटर लग्टा सरे ए पार लगत्य मांूने तो दोस्क्छिए कर दो कर दो प्रकाश बेटे, ये पेपर्स अंकल देल अंकल, ये पेपर्स, फाइल, चेकबुक्स दिन भर आप मुझे इन में उल्चाय रखते हैं शांक को अपना दिल भिलाने यहाँ आता हूं हाप मेरा पीछा यहाँ भी नहीं छोड़ता है बेटे, ये तो अच्छा हुआ कि मुझे याद आगिया, काद सुभाई ये कॉर्ट में देने हैं, तस बजे, और आप की सुभा तो बारा बजे से पहले, होती नहीं ए हुआ क्या अ करे दो के ये क्वादि थे येडिगो ये म।ो ये वाद के टूब हुआ क्या है इस यस यस हुओ mutual कर दो आपको कोई ड्रेस पसंद करने की क्या असर होता है आप तो कुछ भी पहन लीजिए उसी की शोबा बढ़ जाएगी नुमर नाइन ये वाव फारा लाक हसी पारा लाक नबे तेरा लाक चोती पूरे तेरा लाक अगर क्लब एक घंटा भी और खुलाता तो पूरे पैसे आज ही जमा जाते खैर कल बड़ी गेम खिलेंगे शक्ति सिंग के पैसे भी लोटा देंगे और अपने सपनों का मैल भी ले लेंगे और उस सपनों के मैल में होगा प्यार ही प्यार हुँ प्युटरी मा सर तो तो प्युटरी मा हुँ प्यूटरी मा हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है अब क्या होगा दीपक हम तो सारे पैसे हार गए तुम्हारे पास कितने रुपए है वही जो तुमने पचीस हजार दिये जब सब कुछ हार ही चुके तो एक आखरी बाजी खेल कर देखते हैं शायद तक्दीर हमें काम्याब कर दे चलो कर देखते हैं झेखते ही है यह नहीं लाई लाई इस्क्यूज मी मुझे प्रकाश कहते हैं आम दीपक इस इस मैं वाइप जोती क्या संगम है दीपक, जोती और प्रकाश जी जी हाँ दीपक बबु मैंने जिन्दगी में कभी हार नहीं माने और आज जित दफाक से मैं कई बाजी हार चुका हूँ अगर जोती जी मेरे लिए खेलें तो मुझे पुरी उमीद है के मेरी हार जीत मिल बदग जाएगी कहीं आपको मेरी बात बुरी तो नहीं लगी अगर लगी तो नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मैं सोच रहा था अगर ये हार गई तो क्या होगा यहीं ना आप फिकर मत किजिए ये इल्जाम मैं इन पर नहीं आने दुख ये सोच लूगा के मेरा एक हेलिकाप्टर क्रैश होगा बहुँता अगर च्छीे चलिए खेथ क्रिए हुआ किस्किर दूबे किस्किर दिर्ट किस्किर अन्म निए खौब उन्म खौब याय उन्म उवब बुद्ट ओफ आई जोती जी आपने खेल क्यों बंद कर दिया देखिए अगर में लखी होती तो ये बाजी ना हरते इन्होंने तो इसी बाजी जीत रखी है जिसके सामने आदमी अपनी जिन्दगी भी हार जाए तो कम है क्यों दीपक जी हां इसलिए तो मैंने अपनी सारी जिन्दगी इनके नाम कर दी है तो फिर हो जाए एक बाजी देखिए जोती जी में यह नहीं चाहता कि आपके दिल में में वहम रहे के आप अनलगी हैं वोड़ी उसे अप्टेबल पर बज़ाज के काउंडर ले आपको जो नमबर सबसे रपसंद हो लगा दीजे यह सब यह सब है किहाँ वोड़ीम हैं दोव़ी Quandग यह सबसी हैं यार प्रकाश बेटे तुम भी बड़े भुलकड अत्मी तुम्हें याद नहीं है कितने लेगों को तुमने पार्टी में बुलाया था आज सब इंतलार कर रहे हैं तुम्हारा जो आज चुके हैं उन्हें चोड़के आने वालों की फिकर करना कहां की अकलमंदी है आप काउंटर कैश कर लिजिए आइसी गुड़ अब तो आप मन गई कि आप लगी हैं अच्छा प्रकाश बाबू हम चलते हैं दीपक बाबू आपको जबरदस्ती रोखने का मुझे कोई मगर इतना जरूर कहूंगा कि अगर दीपक और जयोती प्रकाश के जनम दिन में साथ रहें तो महफिल की रौनक बढ़ जाएगी तो आज आपका बर्दे है जी विशियो वेरी हैपी बर्दे आपका ये दोफा भरी महफिल में मिलेगा तब भी कबूल करूंगा देखिए ह तो ऐसे ही चले आए ना कोई तैयारी ना आपके लिए को यारी में कितना वक्त लगता है दीपक बाबू इस है इन्हें इनके कमरें तक पहुंचा दो जी आई तीपक हम तो सब कुछ हार गए अब क्या होगा अरे बाबा मैं हूँ ना क्यों फिकर करती हो हां रिलाक्स बिटे प्रकाश बेटे ने जोती बिटिया के लिए ये बढ़िया तुफा बिजवाया है और वो शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं तुम दोनों का नीचे जी पहुंचते हैं ओके ओके आओके बिलकुल गड़ बॉई प्रकाश ने तुम्हारे लिए तोफा बेज़ा है अरे खोलो खोलो इसे मैं इसे नहीं पहनूंगी क्या पागल होगी हो जब हमने उसकी दावत कबूल कर ली तो इस ड्रेस का क्या है फटा फट तयार हो जाओ प्रकाश इंतजार करता होगा प्रकाश पाबू वाँ जब आप जुआ खेलते तो पके जुआरी नज़र आते जब आप म्यूजिक बजाते तो कला के पुजारी नज़र आते हैं समझ में नहीं आता आपको किस नाम से पुकारा जाए पीपक बापू यही तो प्रकाश बेटे की खासियत है कि जो भी इससे मिलता है इसे कोई नया नाम दे देता है कोई इसे परवाना कहता है तो कोई मस्ताना और कोई दीवाना हुआ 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 है दीवाना तो कह दिया दीवान की समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी आशी की समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया पागल है दिल मेरी खता नहीं कब प्यार हो गया बना नहीं मेरे दर्दे दिल की कोई दवा नहीं फिर भी किसी से कोई गिला नहीं पावारा तो कह दिया पावारा तो कह दिया पावारगी समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी आशिक समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया हे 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 ला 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 है काश कोई मेरा सनम मिले किस महर बाकी नगरे घरम मिले रहो में उसकी पल के पिछाओं में रहो में उसकी पल के पिछाओं में सारी दुनिया को खिर भुलाओं में मस्ताना तो कह दिया पर बेखुजी समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी आशिकी समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया आपकी कहानी सुनकर मुझे आपके दोस्मदन पर रहे मारा है वह बेचहर आपकी महुबत की खातिर मुसीबत ने फजिया उसी की वज़े से तो मैं भी परिशान हूँ मुझे ताज्युक तो इस बात का है कि इस खुदगर्स दौर में मदन जैसे जजबाती लोग जिन्दा करें जहां हर चीज बिकाऊ है प्रकाश बाबू आपका नजरिया बिलकुल गलत है के दुनिया में हर चीज बिकाऊ होती है पीपक बाबू लगता है आपने दुनिया देखी ही ने पीपक बाबू सत्युग में माए फकर से अपने बच्चों को दूद पिलाया करती थी कल्यूग में हर चीज बिकने लगी है तो माए भी बाजार से दूद खरीद कर अपने बच्चों को पिलाती है फिर उसी बच्चे के लिए स्कूल का एड्मीशन खरीदना पड़ता है उसकी पढ़ाई के लिए टीचर का वक्त खरीदना पड़ता है और जब वो जवान होकर डिगरी हासिल कर ले तो उसके लिए नौकरी खरीदनी पड़ती है इस दौर में सब कुछ बिकता है दीपक बाबू सब कुछ बिकता है अगर आप भी अपनी मजबूरी सुना कर किसी से पैसे मांगने जाएंगे तो वो भी आपकी कोई ना कोई चीज खरीदने की कोशिश जरूर करेगा प्रकाश बाबू अगर मिर पस ऐसी कोई भी चीज होती जिसे मैं बेच सकता तो भगवान की सौगंध मदन और आशा के लिए जरूर बेच देता है दीपक बाबू आपके पास है मैं आपको 25 लाख रुपए दूँगा अगर आप अपनी बीवी की एक रात मुझे बेच दें तो चिलाओ मत खुद गर्ज इंसाम चिलाओ मत तुम्हें एक रात अपनी बीवी से जुदा रहने को तयार नहीं अरे सोचो उस मासूम बेगुना मतन के बारे में सोचो अगर उसे कुछ हो गया तो उसकी पत्नी को पूरी जिंदगी उसके जुदाई में गुजारनी पड़ेगी अगर हर जगा से मायूस हो जाओ तो दुकानदार बनकर इस खरीतार के पास आजाओ तीपक उस बगवास के बारे में जितना सोचोगे टेंशन बड़ेगा वो एक हादसा था जिसे भूलाना कि अकलमंदी है कैसे भूल जाओ जोती कैसे भूल जाओ कि हालाब ते मुझे इतना मजपूर कर दिया था कि उसकी बगवास सुनकर भी खामोश रहा पकवास का जवाब नहीं दिया जाता अब तुम सारी बातों को भूल कर आराम से सो जाओ दीपक को तो पैसो के कोई चिंता ही नहीं है वो तो रात पर ज्योती के साथ गुंता रहा अगली ये भी तो हो सकता है कि वो दोनों मिलकर पैसो का इंतिजाम कर रहे हैं मैं सोच रही हूँ बगवान ना करे अगर कहीं पैसो का इंतिजाम नहीं हुआ तो क्या होगा होगा क्या मुझे जायर खालेना पड़ेगा अपनी बदनामी और शक्ति सिंग के जुरू का सामना मैं नहीं कर सकता दीपक अपनी जमीन बेच क्यों नहीं देता भाया दीपक चार मेने के बाद तो तहीं जमीन का मालक होगा और आज ही सोधा करना गया सिर्जी ये जमीन 80 सालों से आपके पास पड़ी है मैं चाहता हूं कि आगे भी यापी के पास रहे अरे बाया ये फैसला करने का अगभी तो तन्य चार मेने के बाद होगा पर सेट जी अगर मुझे पैसे कल तक नहीं मिले तो तो अनर्थ हो जागा सेट जी तन्य पचीस लाग रुपे की जुरूत है ना जी हाँ इबे काम कर मैं तन्य पचीस लाग जूँ तु आपनी जिमीन सदा के लिए मारे नाम कर दे ठीक है सेट जी अरे मनीम जी जाओ से ठाणे के नपीसे लेकाओ ले भाया साइन कर दे लिखा पड़ी मारा वकील कर लेगा अरे तहां आत रूख कागा तो मैं मनीम न रूख जूँगा चाल तसकत कर साइन कर साइन है है शाबास ले भाया गिर ले पुरे पचीस लाग है सेट जी ठीक ही होंगे है जा भाया जाड़ा बांदा चलना भाया जाड़ा बांदा चलना अरे साब एक प्राउब्लम हो गया, आज जल्दी जल्दी में मैं अपना लेसन घर भुला है, अगर किसी पुलिस वाले ने रोका, तो खामगा आपको तकलिफ होगी, और वैसे मेरा गर रास्ते में ही है, अगर आप कहें तो मैं अपना लेसन ले लो, ठीक है ले लो, मगर ज् आप मैं अभी आया, अरे चंदु काणिया, मेरी टेक्सी पे कलोंडा बैठा है, चिकना है, उसके पास एक बैग है, लगता है बहुत भारी है, अबे तु भिकर मत कर, अभी हलका कर देते हैं, चलो फसके मत कुछा है, चिकना है, यास फाल्या मत कर देते है, आप मेर है बहुत रखे कि नहीं को, बहुत तु い! वर चलो, चलो, बिर नहीं कि पर द Luiza occupied लिए गाने! हिल् butterfly हुआ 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 और जहा टेला है, तो, वित वा पाल बनोई? और अखदे इंगा! जो पर कानिया, यह दे जलो यह दे बढ़ो इतनी देर कहां लगा दी, मैं कितना परिशान हो रहे थी यह क्या हुआ तुम फिकर मत करो अगर मदन के पैसों का इंतजाम न हुआ तो हमारी परिशानी हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी सब ठीक हो जाएगा अच्छा मुहा दो लोग खाना खालेते हैं मुझे भूख रही है, तुम खालो जोती अरे आशा दीदी, आपने जोती को कहीं देखें? हाँ, वो मुझे कहकर गई थी कि मैं तुम्हें बता दू, वो अपने डैडी के पास गई है डैडी के पास? अगर हालात से तंग आकर दरमदास की बेटी आई है, तो मैं उसके वापसी की कीमत 25 लाख पी देने के लिए तयार हूँ लेकिन अगर दीपक की पत्नी आई है, तो उसके लिए इस घर में कोई जगा नहीं है तैरी, आपकी बेटी में तो इतनी हिम्मत थी, कि वो आपकी करोडों की जायदा ठुकडा कर चली गई थी अगर वक्त के हाथों मजबूर होकर, इस वक्त दीपक की पत्नी आपके पास आई है दीपक की पत्नी, हमें अगर अपनी बेटी का सुहाग बचाना होता तो हम अपी सारी जायदाज कुरबान कर देते लेकिन हमारी नज़रों में दीपक की कोई आइमत नहीं, अगर उसकी पत्नी का सुहाग बचर रहा है नहीं धरमदास से नहीं, मैं एक भारतिय नारी हूँ और अपना सुहाग बचानी के लिए कुछ भी कर सकती हूँ For your information, Mr. Dharmdaas, तुम्हारे बहुत से बैंकों में से एक बैंक ये भी है चोती कहाँ है? कहाँ है? ये पता करना तुम्हारा फर्ज है बेवकूफ लड़की अपने गुस्से में, पुझे बहुत बड़ा चालेंज करके चले गई इससे पहले कि वो अपने पागलपन में औरत की मान मर्यादा भूल जाए, जाके ढूंड़ो उसे देखो वो का है, जाके ढूंड़ो चचा यह देयाल चाचा यहां क्यों आए थे? आरे यार यह 25 लाग रुपर जो तुने भीज़वाय थे वो ही देने आए थे 25 लाग? मैंने? क्यों क्या बात? जोती जोती प्रकाश का है? जी वो अभी टेरिस की तरब गये हैं उनके साथ कोई जोती नाम की लड़की थी? नाम तो मुझे मुझे मालूम नहीं हाँ एक लड़की उनके साथ जरूर गई है जी जी माल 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 म्हुत। जीज जीज़र थेण़ लग… वो घड़को दिए। लग… लग… वो घड़को दिए। झाल झाल आपके हुसन को और हसीन बनाने के लिए अंदर सारा सामान मौचूद है आप तैयार हो करा चाहिए मैं आपका इंतिजार कर रहा हूं मंदर कर रहा हूं झाल झाल आप बटन लगाना भूल गई है जोती जी एक बात बताईए आप यहाँ खुद आई है या इसमें दीपक की भी रजमंदी है रकाश बाबो दुकानदार मिटने के लिए तयार था अगर अपना सामान बेचने को नहीं सामान से उजटती हुई दुकान देखी नहीं गई इसलिए खुद खरीददार के पास चली आई रकाश बाबो औरत की मांग में सिर्फ एक चुटकी सिंदूर भरा जाता है मगर उसमें बोज कितना ज्यादा होता है उसका एहसास मुझे आज ही हुआ है भगवान शायद मेरे सुहा को जाटना चाहता था मगर मैं उसे बचाने के लिए खुद उजटने चली आए चियोती जी जब सब कुछ भगवान की मर्दी से होता है तो हम दोनों भी अपनी तक्दीर का फैसला भगवान पर छोड़ देते है अगर हेड आया तो आप जैसे आएं थी वैसी वापस चली जाएंगी और अगर टेल आया तो वही होगा जो मैं चाहता हूँ तीपके जोती, जोती मेरका तीपके जोती, जोती मेरका ती.. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मेरी इज़त का, मेरी महाबबत का, मेरे अर्मानों का कातल, कातल तो कोई यार है मेरी ये खून, ये खून तुम्हारे होटों पे कैसे लग दिया है जोती, मिटा दो, मिटा दो, मिटा दो इसे, मिटा दो कोई ये दुनिया वाले ना समझ बैठे के, के तुम कोनेगार हूँ देखो अशाप, तुम चिंता मत करना, सब कुस ठीक हो जाएगा, और वैसे भी अमलग जाहिए ना अच्छा ये ये चुट्टी की दर्कवास में दीपक को दे आता हूँ वो बैंक में दे आएगा, तुम समान बर लो, के जी मदन भैया आप, भावी, सुबह सुबह टेलीग्राम आगया के आशा के टड़ी के तभी अच्छाना खराब हो गई है, हम लोग दोनों बैंगलोर जा रहे है, आप ये अप्लिकेशन दे दीपक को दे देजिए, वो बैंक में दे आएगा तीपक, मदन भैया और आशा बैंगलोर जा रहे हैं, ये अप्लिकेशन दी है बैंक में देने के लिए, मैं उनसे मिलकर अभी आती हूँ तुम तो कहीं भी अपनी मर्जी से चली जाती हो, तो फिर मदन के घर जाने के लिए मुझ से कहने की क्या जूरूत है तीपक बाबू, तुम मुझे देखकर चौंक है न, हर आदमी अपने जमीर से मिलकर इसी तरह चौंकता है तुम कहना क्या चाहते हो, यही कि जो तुमने अभी जोती को तंस किया, क्या इसका हक है तुम्हें? तो क्या करूं? उसकी पूजा करूं? क्या उसकी आरती उतारूं? हाँ? हुआ है हुआ है हुआ हुआ है जोती तुमने हाथों से ज्यादा गालों पर आटा लगा रख है हाँ ना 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 ये लो चाए इपक मेरे गाल पर कुछ लगा है क्या मेरे दोनों हाथ में कब है जरा साफ कर दो ना ये दाग तो साफ हो जाएगा मगर वो दाग जो तुम लगा कर आई हो उसे दुनिया की कोई भी ताकत साफ ने कर सकती इन बेदिन कर सक्टी तुम नीटा ने प्रश्ती अक्या जालएबा ने दो चाए भी मेरे इतो आई है अजयूाई झाल करे नमशकार चोदी देवी नमशकार नमशकार इतनी रात को यह सब करना क्या तुम्हें अच्छा लगता है अच्छा तो मुझे तुम्हेरा किसी और के साथ रहना भी लगता मगर तुम रहकर आई हो रहकर आई हो तुम और उस पर हमद यह कि मेरी आखों में आके डाल कर बात भी कर लेती है क्यों हम्मत इसलिए है यह दीपक क्योंकि मैं जानती हूँ मैंने कोई पाप नहीं किया पाप नहीं किया तो कि उस दिन तुम्हारा पुजारी प्रकाश अपनी इस जोती देवी को किसी मंदर ले गया था ताकि वाज जाकर पच्चीस लाक रुपए अपनी देवी के जड़नों में अर्बंड कर सके क्यों वो पुजारी है या मैं देवी यह तो नहीं जानती हाँ इतना जरूर जानती हूं कि हालात मुझे जरूरत की डॉर से बांध कर ऐसी मंदर पर ले गये जहां पहुंच कर मैं अपना सुहाग बचा सकी तीपक यहां से गई भी तुम्हारी पत्नी थी और आई भी तुम् कितो लगाए मगार मगार केली नहीं होई, केली नहीं होई, केली नहीं होई जोती बिटिया प्रकाश ने यह पेपर भेज दें तुम्हार लिए अच्छा बिटि अब हम चलते आपके प्रकाश पाबु इस सब कहा मिलेंगे इस वक्त वो ओटेल किंग में होंगे ओके बाइए मिस्टर प्रकाश तुमने मुझे घर खरीद के देने की हिमत कैसे की जोती जी आपको ऐसे गुसा आरा है जैसे मैंने आपको घर नहीं बहुत बड़ी गाली दे दी तुम अपने आपको समझने क्या हो गुस्से में आपका जितना दिमा खराब है उससे कहीं ज्यादे तो आपने शरीफ आपिंगे कपड़े खराब कर दिये आपको जंकुछ पूछने बाहर चल के पूचिये ऑपको जो कुछने बाहर कर पूछियें इस्क्यूज बीजूज मेंड़ी आये आये जी क्योंकि बगेर कपड़ों के सिर्फ आप प्रकाश बाबो आप अपनी हद से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं जियोती जी मेरे ख्याल से उस रात को हम दोनों ने अपनी अपनी हदों का अंदाजा लगा लिया था मेरी खुश्यों को तो उस रात के अंदेरे निगल गए और आपका ये बंगला मेरे बसे बसाए घर को जार देगा प्रकाश बाबो वो घर मेरे लिए किसी मंदर से कम नहीं है क्यूंकि उसमें मेरा पती मेरा भगवाल रहता है और एक बात कान खोल कर सुन लीजिए आपका दिया हुआ बड़े से बड़ा बंगला मेरी नजर में जेल की काल कोट रही है जिसमें रहकर मैं घूट-घूट कर मरना अभी पासल नहीं करूंगी जोती जी उस रात के कीमत देना मेरी हवस्त ही मगर अब जो भी मैं आपको देना चाहता हूं वो सिर्फ एक दोस्त का दिया हुआ तोफा है जिसमें कोई लालच नहीं आपकी दोस्ती मेरे पती को मेरे साथ दुश्मनी करने पर मजबूर कर सकती है पेटर होगा आप हमारी जिए जिन्दगी में आने की कोशिश ना करें हालात ने मुझे मजबूर कर दिया मगर इंदा कमजोर ने किया कि तुम्हें अपनी आखों के सामने सब कुछ करता हुआ देखकर भी खामश्रम दीपक मेरे ख्याल से मैं ऐसा कोई काम नहीं किया है जिस पर तुम्हें गुसा आए जिस औरत की आख का पानी मर जाता है न वो तुम्हारे ही अंदाज में बात करती है अरे तुम्हें तो उसी दिन घर से बाहर निकाल देना चाहिए था जब तुम प्रकाश के मिस्तर पर सो कराई थी तीपक इससे पहले कि शक की चिंगारी जुवाला मुखी बनकर हमारे हसते खेलते घर को जला डाले तुम ज़रा ठंडे देमाग से मेरी पूरी बात तो सुनो सुनाई कि अपनी जूंठी मढट काहनिया सच्चाई क्या है मैं तुम्हें बताता हूं मैं सच्चाई ये है कि मेरे लिचार ऐसी डो हे लगी है कि अगर मैं कुछ देर ही तुम्हारे साथ रह गई तो मेरा दिमाग फट जाएगा बेटर यही है कि मैं तुम से दूर चली जाओ अरे मैं भी तो यही कहता हूँ कि चली जाओ चली जाओ इस घर से क्योंकि यहाँ पर हर चीज सस्ती जरूर है मगर तुम्हारी तरह किसी की जूटन नहीं तीपक मैं जा रही हूँ मगर जाते जाते बात बताना चाहती हूँ गाड़ी बंगल और मखमली बिस्तर देखकर उनकी नियत खराब होती है जिन्होंने यह सब देखा नहों और मैं तो यह सब कुछ सिर्फ तुम्हारे लिए बहुत पहले छोड़कर आई थी जह हूँ हाँ कोई दिल ना किसी इसे लगाए हाँ कोई दिल ना किसी इसे लगाए दिल प्यार का गले दे पे नखाई की रोग बुरा इश्क दिला की रोग आइश्क की दाव कोई दिल ना किसी इसे लगाए ईञराड इसे ऀा वस्ति ऴर री ना किसी इसे लगाए इसे इसे ली दे उपर वाले ने जब एक दिन फूल और कलिया बाते थे उपर वाले ने जब एक दिन फूल और कलिया बाते थे इश्क की जॉले मैं देखा को बस काटे ही काटे थे बस काटे ही काटे थे उलगी दिल की जो आग लगाए परिको जल चाए के रोग बुरा इसकेधा के रोग बुरा इसकेधा को कोई दिल ना किसी इसे लगाए पाल रहे हातो इस दिवना किसी दिवना इस दिवना आप इस दिवना इस दिवना गुट मैता को कहना ये प्रजेक्ट रिपॉर्ट फाइनल करके मुझे कल सुबा दिखाएं एक बात का हूँ सर क्या यह क्या बात है सर फैक्टिक लिए जो जमीन आज मैं देखने गया था उसकी डील जोती जी कर रही है जोती? मैं कुछ समझा नहीं सर वो एक महने से किसी स्टेट एजन्ट के अनौगरी कर रही है सुना है उनकी दीपक बाबू से कुछ एन्बन हो गई है ठीक है दुम जाओ ओके सर जोती को काम करने की क्या जुरूरती? जिन्दगी की जुरूरते पूरी करने के लिए पैसा चाहिए और पैसा हासल करने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है मैंने तो सिर्फ नौकरी की है लोगों को ये कभी मालूम नहीं होगा कि मैं सेध धरम दास की बेटी हूँ और मैं आपसे वादा करती हूँ कि मर भी गए तो आपके नाम का बोज अपने साथ में ही रखोंगी मेरा ख्याल है अब आप बेफिकर घर जास दखते हैं तीवक बिल्डिंग्स तो मैंने बहुत बनाई और लोगों ने पसंद भी बहुत की है लेकिन मुझे खुशी उस दिन होगी जब मैं अपनी M.G. रोड की जमीन पर एक प्रेम नगर बनाऊगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस प्रेम नगर का डिजाइन तुमसे अच्छा कोई नहीं बना सकता जी मैं पूरी कोशिश करूँगा सर और जानतो दिपक उसकी बुनियाद उसकी दिवारे उसकी चछत उसकी फर्ष किसकी बनेगी जी सर उसकी बुनियाद प्यार की चछत ख्यालों की दीवारे विश्वास की और फर्ष वफाका होगा बाद को बाद को बाद को बई बाद ही पक मुझे पूरा विश्वास है कि तुम मेरा सपना जरूर पूरा करोगे आल दी बेस्ट कोशिश यही होनी चाहिए कि हम जिस ग्रहक को घर दिलाएं उसमें पानी हवा या रोशनी की तकलीफ ना हो और एक बात घर में सबसे ज्यादा ज़रूरी है घर वाली आप यहाँ जी हाँ मुझे पता चला कि घरों को अबात करने की सब सची जगा यही है तो मैं भागता हुआ यहाँ चला आए आप मेरा घर अबात कर देंगी ना देखिये आपको जो भी बात करनी है ऑफिस में जाकर हमारे बॉस से कीजिए ठीक है अगर आप हर काम अपने बॉस के कहने से ही करती है तो मैं उनसे जाके मिल लेता हूँ बाई मिल जाएगा और ठिक वैसा ही मिल जाएगा जैसा आप चाहें लेकिन एक बात समझ में नहीं आई आपके तो इतने सारे बंगले खाली पड़े है फिर आपको नए घर की क्या जरूत पड़ गई जरूरत ही मुझे आपके पास तक खीच के लिए आई है अब आप जल्दी से अपनी वो इजन्ट को बुला लीजिए क्या नाम है उसका हाँ जयोती और आप उसे मेरे साथ भेज दीजिए ताकि मेरी सारी जरूरतें पूरी हो जाएं जी मैंने उसे यहीं बुलाया है जयोत किनि मैं भो जयोता कमाने च्पन जर तुलिए जाल जाल मैंने आपको कई घर देखा है अगर आपको पसंद नहीं आए आखिर आपको कैसा घर चाहिए जिसमें घर वाली हो जी मेरा मतलब है कि बड़े घर के सामने छोटा ना लगे और छोटे घर के सामने बड़ा ना लगे जोपड़े के सामने महल ना लगे और महल के सामने जोपड़ा ना लगे और जिसे मैं देखूं तो बस देखता ही रहे जाओं मिस्तर प्रकाश मैं अची तरह जानती हूं कि आपको कोई घरवर नहीं चाहिए मेरे बॉस का ओर्डर था इसलिए मैंने सारा दिन आपके साथ बेकार कर दिया अपने बॉस का ओर्डर मानना ही तो आपकी ड्यूटी है ज कि आपकी ड्यूटी हैं कि आपकी तरह जब शियर होग अची मैं अपकी छ्रॉब्स ओूर कदिक मैं भ मुझे अगर मालूम होता कि मुझे आपके पास आना है तो वे कभी नहीं आती मुझे मालूम था इसलिए मैं तुम्होरे बॉस को अपना नाम बताने से मना किया था प्रकाश बाबू या तो आप मेरा पीछा छोड़ दीजिए नहीं तो मैं ये नौकरी छोड़ दूगी जोती जी ये फैसला भी मैं आप पी छोड़ देता हूं आप जैसा चाहेंगी वैस शर्त है शर्त घबराये मत सिर्फ पांच मिनट के लिए आराम से बैट कर मेरी बात सुन दीजिए जोती जी इनसान पैदायस से लेके मरते दम तक ही बहुत मतलबी होता है वो हमेशा उसी के पास रहना चाहता है जिसके पास उसे सुकून मिले देखिये ना छोटा बच्चा हमेशा अपनी मा के पास रहना पसंद करता है थोड़ा बड़ा होने के बाद अपने बाप के पास रहना पसंद करता है फिर कुछ दिन बाद अपने दोस्तों के साथ फिर बीवी बच्चों के साथ और जब उसे एसास होता है कि उपर वाले का बुलावा कभी भी आ सकता है तो वो पूजा पाट के बाहने भगवान के पास रिना पसंद करता है। चोती जी, मेरी गलती सिर्फ ये है, कि मैंने अपनी पसंद की हर चीज़ को हमेशा खरीदा है। मगर उस रात आपसे मिलकर ऐसा लगा, कि मजबूरी से तंगा कर आप तूट तो सकती हैं, मगर बिक नहीं सकती है। उसी वक्त मैंने ये फैसला कर लिया, कि अगर आप किसी से दोस्ती रखूंगा, तो वो सिर्फ आप होंगी। घबरा ये मत, मेरी इस दोस्ती से कोई लालच नहीं, सिर्फ वो पसंद है, जो इंसान की फित्रत है। ये हाथ बुरे तो हो सकते हैं, मगर इतने गंदे नहीं कि दोस्ती के काबिल ना बन सके। अरे सर, अरे दीपक कैसे हो भाई, बस ठीक हो सर, भाई तुमने प्रेम नगर कालोनी तो बहुत खुबसूरत बनाई है। सर, जिस चीज के साथ प्रेम जुड़ा हो, तो खुबसूरत तो बनेगी ही। भाई ये बात तो तुमने सही कही है, लेकिन उसे खुबसूरत बनाने में तुम्हारा बहुत बड़ा हाथ है। तुम्हें जान के खुशी होगी, कि मैंने उसमें 25% शेयर तुम्हारा भी रखा है। थैंक यू सर, थैंक यू अच्छा मैं चलता हूँ, कॉल ओफिस में मिलेंगे, टेक केर, बाई इस खुशी का क्या फाइदा जब तेरा साथ ही ने रहा है हाई अचैंग हाई मिस्टर दीपक कहूं या मिस्रिस प्रकाश वह सदीपक, यह जगह इसी बातें करने की नहीं है मिस्टर प्रकाश मैं आपसे नहीं जोती से बात कर रहा हूं मैं इस वक्त तुम्हारी कोई बात सुनना नहीं चाहती जो सौरत को सिक्कों की खनक सुनने की आदत पढ़ जाए वो किसी और की बाद कैसे सुनेगी प्रकाश चलो यहां से अरे जाती करो अभी तो मैं लोगों से तुम्हारा तार्रफ कराऊगा तीपाग प्रकाश क्या हो गया थे वेल अंकल आप जोती को घर पहुंचाईए मैं में समालता हूँ आपड़ी आप मेरे साथ आप चलो पचास जार एक पचास हजार दो पचास हजार तीन हाथों साहबानों आप लोगोंने बहुत सारी चीजें खरीदी हैं अब आप इस खुमसूरत नाया मूर्ति की कीमत लगाईए इसकी बोले की शुरुवात होती है असी हजार से असी हजार असी हजार एक लाख एक लाख एक एक लाख दो एक लाख दस हजार एक लाख दस जार एक एक लाख दस हजार दो एक लाख दस हजार तीन साइबानों, चीजे चाहें जितनी भी खरिद ली जाएं मगर उनको रखने के लिए एक चीज की जरूत पड़ती है वो है घर लगता इस घर से तुम्हारा गेरा संबंध है अकदीर ने इस घर से कभी मेरा संबंध होने नहीं दिया हाँ तो साइबानों, इस खुबसूरत आलिशान मकान की बोली की शुरूत होती है बारा लाख से बारा लाग 15 लाग 15 लाग 15 लाग 15 लाग एक 20 लाग 20 लाग एक 20 लाग दो और 20 लाग 50 लाग इस घर को इस कीमत पर कोई दिवाना ही खरीच सकता है प्यासला एक, प्यासला दो, प्यासला ती! प्यासला? इस खर को खरीदा तो मैंने है मगर इसकी माल किन वो है इसकी माल किन वो है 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 ला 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 हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ कि यह तुमने मेरी लिए खरीदा है कि सिंदगी में एक ही तमन्ना थी कि यह घर तुम्हें तौफे में दू रेम नगर कॉलनी बना कर जो 55 लाख रपए मुझे कमिशन के मिले तो उसमें से एक घर तुम्हें ले दिया 25 लाख रपए प्रकाश के घर भी बज़वा दिया हाँ हाँ झाल झाल आपने मुझे यहां किसलिए बुलाया बुलाने की तो खास बज़ा है आप आराम से बैठिये वक्त आने पर सब कुछ बता दूगा जोदी तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैं हार परदाश नहीं कर सकता और आज तुम्हें यहां बुलाने की सिर्फ एक ही वज़े हैं कि उस रात की हार को चीत में बदल दूँ अब कहना क्या जाते हैं कहना कहना सिर्फ इतना चाहता हूं कि उस रात को दीपक की पत्नी मेरे पास आई थी और वापस गई थी दीपक की पत्नी आजाई है या दीपक की पत्नी मगर वापस जाएगी प्रकाश की महभूबा उस रात को ये सोचकर मैंने तुम्हें छोड़ दिया था कि मजबूरी में नहीं जिस दिन ये बदन महबत से मेरे पास आएगा अपना लूँगा मगर ये मेरी बेवकूफी थी ज्योती देवी बेवकूफी तुम तो दीपक की महभत में कैद हो और जब तक मैं शरीर को हासल नहीं करनूँगा तब तक तुम उसकी कैद से बाहर नहीं आ सकती प्रकाश बाबू उस दिन एक पत्नी अपना सुहाग बचाने के लिए मजबूर हो गए थी मगर आज दीपक की पत्नी अपनी इजद बचाने के लिए आपसे तो क्या सारी दुनिया से ठक्रा सकती है जोती देवी भूल कर भी ये गलती ना करना क्योंकि प्रकाश से जो भी चीज टक्राती है तो उट जाती है हालात में उस रात मुझे जरूर तोड़ दिया था मगर अब तुम मेरे साय को भी नहीं चूँ सकते क्योंकि मेरे पती ने तुम्हारे पैसे दे दिये हैं पैसे तो दे दी मगर उन पैसों का प्याच मैं तुम्हारे शरीर को हासल करके ही वसल करूँगा अगर तुम्हारी जिंदगी बचाने के लिए मेरे पास आय थी और मैंने इसे छोड़ दिया अगर तुम में हिम्मत है तो आज इससे बचलो कमीने तुने हमारी कुष्या चीनली मैं तो चे जिंदानी चोलूंगा कि अधिद कि अधिव ड़्ट कर प्लाइव कि अधिव अधिव कि अधिव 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 मेरी कसम तो अधिव कि आधि तो में इस अधिव के शाथा ने शाहते हैं इससे नहीं, अपना सुहाग बचाना चाहती हूँ, अगर तुमने इससे मार दिया, तो तुम्हे भी सजा हो जाएगी, मैं तुमसे दूर रहेकर तो जी सकती हूँ, अगर तुमसे जुदा होकर नहीं, चलो, चलो दीबग अरे प्रकाश बेटे, ये सब तुमने क्या क्या, अगर मुझे मानुम होता, कि तुम ये ड्रामा करने वाले हो, तो तुम्हारे कहने पर मैं दीबग को यहां कभी न लाता अगर आप दीबग को यहां न लाते, और मैं ये ड्रामा ना करता, तो उन दोनों का मिलन कभी नहीं होता मगर उन दोनों का मिलाने के लिए, तुम्हें अपने आपको उनकी नदरों में गिराने की क्या दरूरत थी? तैयल अंकल, राम की कदर तो सिर्फ सत्यूग में हुआ करती थी, अगर खल्यूग में वो पैदा भी हो जाएं, तो उन पर कोई यकिन नहीं करेगा मैं जब तक राम बना रहा, वो दोनों चुदाई में तड़पते रहे, हाज मेरावन बना, तो वो दोनों कितने खुश है तुम्हारे जीने का अंदाज मेरी समझ में तो आया नहीं, अगर तुम्हीं यही सब कुछ करना था, तो फिर उस रात की पिमत देकर जोती को बनाने क्या जरूरत थी तैल अंकल, मैंने हमेशा हसीन जिसम खरीते हैं, उस रात जब जोती मेरे करीब आई, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे सामने एक जिन्दा लाश खड़ी है, और लाशों से खेलना प्रकाश की आदत नहीं, उस रात को ये सोच कर मैंने जोती को वापस कर दिया, कि मैं उसे मौह अबत से हासल करूँगा, मगर, मगर वो मेरी गलत फहिमे थी, दयाल अंकल, तीपक दिल है, और जोती उसकी धड़कन, उन दोनों को कोई जोता नहीं कर सकता, क्या ये वही प्रकाश बोल रहा है, जिसने जिन्दगी भर कभी अपनी हार बर्दाश नहीं थी, हाँ, दयाल अंकल, आज आपका प्रकाश हार गया, मगर इस हार में जीट से ज्यादा मसा आया, मुझे खुशी तो इस बात की है कि मैंने जिन्दगी में हर चीज़ का सौधा तो किया है, मगर, खोड़े सिकों से नहीं, खोड़े से बात की है, अगर हेड आया तो आप जैसे आई थी वैसी वापस चली जाएंगी और अगर टेल आया तो वही होगा जो मैं चाहता हूँ प्रकाश तुमने मेरे सुहाग की रूप में जो अपनी दोसी का तुफा दिया है मैं जीते जी तुम्हारी दोसी को नहीं बुला सकती परिष्टे आसमान पर ही रहा करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं परिष्टे करते हैं परिष्टे